एक गांव में एक औरत रहा करती थी। वह पाबंदी से पांचों वक्त की नमाज पढ़ती थी और मोहल्ले वालों को दीन की बातें बताया करती थी। एक दिन वह रात को कब्रिस्तान के करीब से गुजरी तो उसने कब्रिस्तान की निगरानी करने वाले आदमी को देखा कि वह किसी मुर्दे का कफन चुरा कर ला रहा था। यह देखकर वह दंग रह गई और सोचने लगी कि जब मैं मरूंगी तो यह आदमी मेरा कफन भी चुरा लेगा। यह सोचकर वह अपने घर गई और अगले दिन पांच रुपये लेकर वापस उसी जगह लौटी। उसने कब्रिस्तान की निगरानी करने वाले आदमी को पांच रुपए देते हुए कहने लगी कि देखो, ये रुपए रख लो और मेरे मरने के बाद मेरा कफन मत चुराना। यह सुनकर वह आदमी चौंक गया और बड़ा शर्मिंदा हुआ कि उसका पर्दाफाश हो गया। औरत ने कहा, तुम इत्मीनान रखो, मैं इस बारे में किसी से नहीं कहूंगी, क्योंकि किसी का ऐब छुपाना भी एक इबादत है। यह सुनकर उस आदमी को बड़ा अफसोस हुआ। उसने तौबा की और इकरार किया कि वह अब किसी का कफन नहीं चुराएगा। कुछ दिनों तक वह अपने वादे का पाबंद रहा, लेकिन फिर उसने कफन चुराने वाला पुराना धंधा शुरू कर दिया। इसके कुछ दिनों बाद उस औरत का भी इंतकाल हो गया। लोग जब उसे दफन करके कब्रिस्तान से चले गए, तब रात को वही कब्रिस्तान की निगरानी करने वाला आदमी उस औरत की कब्र की ओर आया और आकर सोचने लगा कि इस औरत का कफन निकालूं या ना निकालूं। सोचते सोचते काफी देर हो गई। आखिरकार उस आदमी को उसकी लालच ने फिर मजबूर कर दिया और वह उस औरत का कफन चुराने के लिए कब्र के और करीब पहुंचा। उसने उसी वक्त उस औरत की कब्र खोदी। कब्र खोदने के बाद जैसे ही उस औरत की लाश नजर आई तो वह डर के मारे कांप गया। उसने देखा कि उस औरत के सीने पर एक काला खतरनाक सांप बैठा हुआ है। उसकी घबराहट देखकर एक आवाज आई, ऐ इंसान, तूने वादे के बावजूद फिर ऐसी हरकत की। एक सांप देखकर तू डर गया। क्या तुझे मालूम है कि यह सांप मेरे सीने पर क्यों बैठा है? सुन, एक बार मैंने अपने दांत साफ करने के लिए बिना पूछे अपने पड़ोसी के घर पर लगे एक पेड़ से एक छोटी लकड़ी तोड़ दी थी। जिंदगी में कभी यह ख्याल भी ना आया कि यह भी कोई गुनाह है, लेकिन आज उस चोरी की मुझे यह सजा मिल रही है। जरा तुम सोचो, तुमने अपनी जिंदगी में न जाने कितनी चोरियां की हैं, तुम्हारा क्या हाल होगा? इतना सुनते ही उसने उस औरत की कब्र बंद कर दी और सच्चे दिल से अपने गुनाहों से तौबा कर ली।